कोटा में आज दिहाद कॉंग्रेस कमीटी की और से कलेक्टरेट पर प्रदर्शन किया गया इसके बाद कलेक्टरेट पर धर्णा भी दिया गया धर्णे में पुर्वमंत्री भरस सेंग और जिलाद्यक सरोज मीडा सहीद कई पदाधिकारी शामिल हुए किसानों को मुवावजा देने और उन्हें फसल का लाबकारी मुल्य देने सहीद आम जन को महंगाई से रहा देने की मांग की गई प्रदर्शन के दोरान पीम का पुतला भी फूका और विरोध जाहिर किया पुरु मंद्री भरत सिंग ने सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार ना तो आम जन की इतेशी है और ना ही किसानों की तो हम समझते हैं जो बात करनी चाहिए होगा करनी रहे जूट बोलने में माहिर हैं है कि अपके मंदी में मंदी टैक्स नहीं लेंगे अरे मंदी टैक्स तुम लें इसके समझते हैं नहीं सकते है मंदी एक-बोड़ी-टैक्स पूर राजिस्तान में एक बोरी सरसू एक दाना नहीं खरीदा और परिणाम सरूप हर किसान को एक बोरी पर पांच रूपय का नुकसान हो और आज उड़ादर मुंग पे एक हसार से जाजा नुकसान तो इस सरकार की जगा जो है जो जगा इस राउन की है शम्शान में वही नहीं की है बढने उड़ाँ